तो सबसे पहले यहाँ पे देख लिया करते हैं हम कुछ पेमेंट प्रूफ्स, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे कंट्री वाइज आपको पेमेंट प्रूफ दिखाई दे रहे हैं। जितने भी पेमेंट चौदह तारीख को हुए हैं, पंद्रह तारीख को हुए हैं, बारह तारीख को, जो भी यहाँ पे पेमेंट हो रहे हैं वो सारे आपको दिखाई दे रहे हैं। और एक और ये साइट है, इस पर भी मैं आपको दिखा दिया करता हूँ कि सारे पेमेंट आपके आते हैं। और एक चीज आपको बहुत ही क्लियर बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपका पेपाल में आपका अमाउंट नहीं आता, यहाँ पे आपको पेयर जो अकाउंट होता है, पेयर में आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर आपका ऑलरेडी है तो आपको पेयर का अकाउंट यहाँ पे लिंक करना होगा, देन उसमें आप पूरा अपना विड्रॉल ले सकते हैं। और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये पूरा इंस्टेंट यहाँ पे पेमेंट होता है, आपका कोई भी डिले पेमेंट नहीं होता है, सारी चीजें आपकी इंस्टेंट होती हैं। जो भी आपका अमाउंट रहेगा वो इंस्टेंट ही आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सारी चीजें कैसे करना है, कहाँ से आपको अर्निंग करनी है, वो सारी चीजें अभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पे आज मैं आपको दो साइट्स बताऊंगा और ये दोनों साइट्स ही हंड्रेड परसेंट रियल हैं। यहाँ पे आपको अर्निंग हंड्रेड परसेंट होगी। अब ये कैसे करना है तो चलिए हम चलते हैं इस साइट पे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Anant Vijay Soni और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके YouTube channel AVS tech Anant Vijay Soni में। तो जैसा कि आपने देखा होगा कि मैं यहाँ पे ऑलवेज आपके लिए मनी मेकिंग टिप्स और ट्रिक्स लेके आता हूँ। यहाँ पे आप जो भी कर रहे हैं उसको ग्रो करने के लिए मैं आपको फ्री टिप्स ट्रिक्स के साथ में फ्री रिसोर्सेज भी बताया करता हूँ कि अगर आप ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं उसको कैसे ग्रो कर सकते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग कर रहे हैं उसको कैसे ग्रो कर सकते हैं, ब्लॉगिंग कर रहे हैं तो भी आप उसको कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो आपने जैसा कि देखा होगा कि मैंने थंबनेल पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे आप सिंपल से ईमेल्स को रीड करके आप एक अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। अब वो आपको ईमेल रीड करके कैसे अर्निंग करनी है और कितनी अर्निंग करनी है, प्रूफ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि कितना पेमेंट होगा, यहाँ पे कितनी अर्निंग होगी, वो चीज भी मैं आगे आपको बताऊंगा। यहाँ पे आपकी अर्निंग कम हो सकती है, लेकिन ये नहीं है कि अर्निंग नहीं होगी या आपके अकाउंट में नहीं आएगा। तो यहाँ पे जिन दो साइट्स की मैं बात कर रहा हूँ उसमें से एक का नाम है clicks genie एंड सेकेंड का नाम है Volutic. अगर मैं चाहता तो इन दोनों के अलग अलग रिव्यू भी बना सकता था, लेकिन वो कुल मिला के टाइम वेस्ट होता, क्योंकि ये दोनों साइट एक ही तरीके से वर्क करती हैं। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको यहाँ पे कुछ भी अलग टास्क करना है। तो यहाँ पे मैं अपना ईमेल में आपको चल के दिखा दिया करता हूँ कि किस टाइप के आपको ईमेल्स आते हैं और वहां पे आपको करना क्या है। तो आप अभी यहाँ पे ईमेल में देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा जो भी ईमेल्स आते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं पर डे यहाँ पे बहुत सारे ईमेल्स आते हैं। यहाँ पे आपको ईमेल्स को करना क्या है, जो भी आपके पास ईमेल आया है उसको सिंपल सा आपको एक बार क्लिक करना है और उसमें जो लिंक दी हुई है उस लिंक पे आपको यहाँ पे स्टार्ट करना है। तो सिंपल सा आप इस पे एक बार क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे देखेंगे कि आपका एक टाइमर स्टार्ट हो जाएगा। तो ये टाइमर आपका तकरीबन 30 सेकंड चलता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये टाइमर यहाँ पे 30 सेकंड के लिए चल रहा है और जैसे ये 30 सेकंड यहाँ पे फिनिश हो जाते हैं आपका जो बैलेंस है वो आपके अकाउंट में शो होना शुरू हो जाता है। अभी जैसे ये 100% फिनिश होगा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी इस एड का अमाउंट था सिर्फ आपको यहाँ पे 30 सेकंड लगे और जो आपका अमाउंट था वो आपके अकाउंट में क्रेडिट हो चुका है। इसी टाइप से आप और भी कर सकते हैं। मैं अपना ईमेल फिर से यहाँ पे खोल लिया करता हूँ। एक और जो ईमेल था उसको भी आपको सेम टू सेम करना है। जो भी आपको लिंक मिली हुई है सिर्फ उस पर आपको एक बार क्लिक करना है एंड then आप यहाँ पे देखेंगे कि आपका जो है वो टाइमर स्टार्ट हो जाएगा और 30 सेकंड में आपका ये टाइमर पूरा फिनिश भी हो जाता है। सिर्फ 30-30 सेकंड के आपको इसी टाइप से मेल देखने हैं। यहाँ पे आपको clicks genie के भी आ सकते हैं और यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप के मेल्स आ सकते हैं और जो भी आपके ईमेल्स आएंगे वो clicks genie के नाम से आएंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं clicks genie आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मैंने ऊपर सिंपल सा clicks genie यहाँ पे सर्च किया है उसी टाइप से। और आपको 30 सेकंड तक इस विंडो पर ही रुका रहना है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब हमने बीच में ईमेल खोला था तो हमारा टाइमर यहाँ पे रुक गया था। तो आपको 30 सेकंड के लिए सिंपल सा वेबसाइट पे रुकना है एंड then आपको इसको क्लोज कर देना है। सेम चीज आपको यहाँ पे volutic के साथ भी करना है। यहाँ पे मैंने volutic अभी यहाँ पे सर्च किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे जो लिंक मिली हुई है आपको सिंपल सा उस पर एक बार क्लिक करना है। तो यहाँ पे भी आपका सेम चीज रहा करता है, यहाँ पे भी आपका टाइमर स्टार्ट हो जाएगा और इसी टाइप से आपको 30 सेकंड का टाइमर रहेगा, वो 30 सेकंड आपको यहाँ पे देने हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि एक महीने में कुछ ना कुछ आप अर्निंग कर लोगे। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको बैठ के वेट करना है। जब भी आपके पास ईमेल आ जाए, जैसे मैंने कुछ सर्वे के वीडियोस बनाए थे तो सर्वे के वीडियोस में मैंने आपको क्या बोला था कि यहाँ पे आपको सिंपल सा उन साइट्स पे रजिस्टर करके छोड़ देना है और उसके बाद आपको जब जब भी आपको ईमेल्स आ जाएं आपको सिंपल सा उन ईमेल्स पे क्लिक करना है एंड then वो सर्वे कंप्लीट कर देना है। अब लोगों के उस पे कमेंट ये थे कि सर इसमें कितनी अर्निंग होगी, एक महीने में हम कितनी अर्निंग कर सकते हैं। आप अर्निंग छोड़ दीजिए ना, आप कुछ ऐसी साइट्स यहाँ पे ज्वाइन करके रखिए, जैसे कि मैंने आपको सर्वे की बताई थी, ये रीडिंग ईमेल्स की। यहाँ पे आप ये मत सोचिए कि एक महीने में कितनी अर्निंग होगी, जितनी भी अर्निंग हो रही है अगर आपको सिर्फ 5-10 मिनट या 15-20 मिनट लगा के आपको कुछ ना कुछ एक महीने में अगर अर्निंग हो रही है तो वो काम आप क्यों नहीं करोगे। मेरे ख्याल से ये चीज आपको जरूर करनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि इसमें मेरा पर्सनल कुछ बेनिफिट है, यहाँ पे आपके लिए मैं सिर्फ ये चीजें बोल रहा हूं कि जहां से भी जितना भी पैसा आ सकता है उतना पैसा आप मतलब ऐसा नहीं है कि आप अगर कहीं पे काम कर रहे हैं वो चीजें आप करते रहिए, लेकिन ये आपके पास जैसे मैंने यहाँ पे बताया इतने मेरे पास ईमेल्स आए हैं, जब भी मेरे पास ईमेल आता है सिंपल सा मैं खोल के और ओपन करके और वो चीज 30 सेकंड के अंदर खत्म कर देता हूं। कभी कोई मेरे पास सर्वे आ गया, मैंने सर्वे खोला, 5 मिनट में मैंने सर्वे खत्म कर दिया। तो यहाँ पे आपका वो पैसा इकट्ठा होता जा रहा है। आप इसको फुल टाइम मत बनाइए, आपको इसको पार्ट टाइम ही रखना है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये भी अमाउंट मेरा क्रेडिट हो गया। इसी टाइप से आपके अकाउंट में पैसा इकट्ठा होता रहेगा और जब भी आपको जरूरत है आप उस अमाउंट को निकाल लीजिए। मतलब ये इतना सिंपल चीजें हैं कि सिर्फ आपको जब भी ऑफर आ जाए या जब भी आपके पास ईमेल आ जाए, जब भी सर्वे आ जाए, आप उनको कंप्लीट कर दीजिए। मैंने आपको सर्वे के जो वीडियोस बनाए थे, यहाँ पे आप मेरे वीडियोस चेक करेंगे तो यहाँ पे जो भी मैंने सर्वे के वीडियोस बनाए थे उसमें भी मैंने यही बोला था कि आपके लिए, जैसे आप ये देख रहे हैं यहाँ पे मैंने पेपाल मनी का बनाया था, साथ में यहाँ पे एक पेटीएम मनी का बनाया था कि इन दोनों में आपको सर्वेस करने थे। तो अगर आपको इस सर्वे का पैसा मिल रहा है, कुछ ना कुछ अमाउंट मिल रहा है और कभी आपके पास सर्वे आ जाता है तो आप वो सर्वे करके छोड़ दीजिए। मैंने आपको बोला है कि सिंपल सा रजिस्टर करके आपको छोड़ देना है, जिस दिन आ जाए उस दिन कर दीजिए। आप इसको फुल टाइम मत बनाइए, आप इसको पार्ट टाइम भी मत बनाइए, क्योंकि पार्ट टाइम में आपको कुछ ना कुछ एक दो चार घंटे देने पड़ते हैं। यहाँ पे आप इसको ऐसे छोड़ के रखिए कि जब भी ईमेल आ जाएगा हम देख लेंगे। केवल ये स्ट्रेटेजी आपको रखना है, आपको इसकी मंथली अर्निंग पे नहीं जाना है कि मंथली हम कितना अर्निंग करेंगे। यहाँ पे जो भी आ जाएगा आपका एक डॉलर, पांच डॉलर, पचास डॉलर जो भी आ जाएगा वो आपकी अर्निंग में ही ऐड होगा। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पे आपको इन नेटवर्क्स को, ये जो दो मैंने आपको आज नए बताए हैं, इनको आपको ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, सिंपल सा आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोनों में सेम ही प्रोसेस है। यहाँ पे भी मैं आपको रजिस्टर पे क्लिक करके दिखा दिया करता हूं। आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट सेम फॉर्म आपको दिखाई देगा। जो मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है, आपको अपना यूजर नेम डालना है, ईमेल डालना है, पासवर्ड आपको दो बार डालना है एंड then आपको बर्थ ईयर डालना है। जैसे मेरा यहाँ पे 1985 है तो मैं यहाँ पे 1985 डालूंगा। फिर रेफरल अगर कोई है तो आप डाल सकते हैं और अगर आप चाहें तो मेरा कोड भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे वेरिफिकेशन जो है वो वेरिफिकेशन में आपको इस टाइप से टिक कर देना है एंड then आपको यहाँ पे ये सारी चीजें टिक कर देनी है। और ये चीज आप चाहें तो छोड़ भी सकते हैं कि I want to receive marketing communication, तो इस चीज को आप छोड़ भी सकते हैं। ये सारी चीजें फिल करने के बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर कर देना है। रजिस्टर आप जैसे ही करेंगे, इन दोनों में ही सेम चीज करना है कि यूजर नेम डालना है, ईमेल डालना है, दो बार सेम पासवर्ड डालना है एंड ये सारी चीजें टिक करने के बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर पे टिक कर देना है। यहाँ पे टिक करने के बाद आपको एक ईमेल आएगा, जैसे जो मेरे पास स्टार्टिंग में जो ईमेल आया था इस टाइप का आपको ईमेल आएगा। इसमें आपको एक एक्टिवेशन लिंक रहेगी, आपको सिंपल सा इस पे क्लिक करना है और आपका अकाउंट जो है एक्टिव हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मैंने इस पे सात दिन पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया था। जब तक मैं कोई चीज खुद टेस्ट नहीं कर लेता आप लोगों को कभी भी सजेस्ट नहीं करता हूं। इसी टाइप से मैं आपके लिए एक और चीज यहाँ पे बता देता हूं। जैसे यहाँ पे clicks genie हम करेंगे तो यहाँ पे clicks genie में भी सेम चीज है कि यहाँ पे भी आपके लिए एक ईमेल आएगा। जैसे कि यहाँ पे ईमेल शायद मैंने हटा दिया है, तो उसी टाइप का आपको ईमेल आएगा कि आपको अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए एक ईमेल आएगा, वो आपको ईमेल अपना एक्टिव करवा देना है। जैसे कि मैंने अभी आपको लास्ट टाइम बताया है कि उस टाइप का आपको ईमेल आएगा, वो आपको सिंपल सा एक्टिवेट कर देना है और आपका अकाउंट जो है एक्टिव हो जाएगा। एक्टिव होने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको सिंपल सा जाना है लॉगिन पे। लॉगिन डिटेल्स भी आपके लिए आपके ईमेल पर ही यहाँ पे आएंगे। आपको सिंपल सा ईमेल पे जाना है, वहां पे आपको लॉगिन डिटेल्स भी मिलेंगे। तो जो भी आपको लॉगिन डिटेल्स मिले हैं सिंपल सा आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो भी ईमेल और पासवर्ड आए हुए हैं आपको सिंपल सा इस पर वेरीफाई करना है एंड then आपको इसको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद मोस्टली आपसे एक सिक्योरिटी कोड यहाँ पे पूछा जाएगा, तो आपको कुछ इस टाइप का सिक्योरिटी कोड आएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो सिक्योरिटी कोड आया है यहाँ पे मैंने सिंपल सा इसको ऐड कर दिया एंड then मैंने यहाँ पे कंफर्म कर दिया। अब यहाँ पे आप मेरा डैशबोर्ड देख सकते हो, यहाँ पे कितनी अर्निंग मैंने की है अभी तक वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। जो भी अर्निंग रहेगी मेरे पेयर के अकाउंट में यहाँ पे आती रहेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी मैंने ईमेल्स रीड किए हैं, जैसे आप यहाँ पे 17 तारीख को देख सकते हैं, 16 तारीख को दो किए थे, 16 को मैंने दो किए थे। तो जितने भी यहाँ पे आप रीड करते रहोगे वो यहाँ पे लेटेस्ट बैलेंस लॉग में आपको शो करता रहेगा और जो भी आपका रहेगा वो सारी चीजें आपको यहाँ पे शो होती रहेंगी कि आपकी अर्निंग यहाँ पे कितनी हुई है अभी तक। आपका एक और क्वेश्चन ये रहेगा कि यहाँ पे आपका मिनिमम पे आउट कितना है। तो आपके जो भी डाउट्स हैं यहाँ पे कि आपको इससे रिलेटेड, इन दोनों से रिलेटेड, मतलब इसमें भी आप देखेंगे तो सेम चीज यहाँ पे इन्होंने प्रोवाइड करके रखी हुई है। यहाँ पे फैक्ट क्वेश्चंस में जाएंगे, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस में, तो यहाँ पे भी इन्होंने सारी चीज यहाँ पे समझा के रखी हुई है कि आपको कितना मिलेगा, कितना पे होगा, वो सारी चीजें यहाँ पे इन्होंने दिखा के रखी हुई है। तो आपको मिनिमम पे आउट कितना होगा, यहाँ पे पर रेफरल का आपको कितना मिलेगा, वो सारी चीजें यहाँ पे इन्होंने बता के रखी हुई हैं। ये चीजें भी आप यहाँ पे पढ़ लीजिए। और एक और बात आपको बता दूं कि आपको इन दोनों प्लेटफॉर्म पे 15-15 दिन में कम से कम लॉगिन करना है। अगर आप जैसे डेली आपको ईमेल्स आ रहे हैं वो ठीक है, आप रीड कर रहे हो ठीक है, लेकिन आपको कम से कम 15 दिन तो इनका बोलने का है, आप उसको 10 दिन बना के रख लीजिए कि एवरी 10 डेज में आपको इन दोनों अकाउंट्स में लॉगिन होना है। अगर आप इसमें 10 डेज के अंदर लॉगिन नहीं होते हो या 15 डेज के अंदर लॉगिन नहीं होते हो तो शायद ये आपका अकाउंट यहाँ से रिमूव कर दें। ऐसा मैंने कहीं ना कहीं यहाँ पे पढ़ा हुआ था, तो वो चीज आप एक बार जरूर चेक कर लेना।
कि आपको यहाँ पे कम से कम 10 डेज में यहाँ पे लॉगिन जरूर करना है। तो ये चीज आपकी सारी हो गई। इसके बाद यहाँ पे इससे ज्यादा और कुछ है नहीं, सिंपल सा जो ईमेल्स आए उसको क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद अपना पे आउट लीजिए। तो यहाँ पे आपको बातें समझ में आ गई कि आपका जो भी चीज रहेगी वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी, जि-, जितना भी आप कमाओगे वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। सेम चीज यहाँ भी है, यहाँ पे भी मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है। मैंने आपको एक चीज बोला है कि मैं सभी जगह से जो भी अमाउंट आ सकता है उसके लिए मैं नहीं छोड़ता हूं, चाहे वो एक रुपया हो या एक हजार रुपया हो या एक लाख रुपया हो। जहां से भी छोटा मोटा पे आउट आता है उसके लिए भी मैं रेडी रहा करता हूं। मैं ऐसा नहीं सोचता कि सिर्फ मुझे लाखों में ही कमाना है, मैं ये सोचता हूं कि अगर कहीं से भी मुझे बिना मेहनत के पैसा, मतलब मेरे पास ईमेल आया, मैंने क्लिक किया, 30 सेकंड दिया, मुझे उसका एक अमाउंट आ गया, तो मैं वो चीज क्यों नहीं करूंगा। तो इसी टाइप से यहाँ पे भी एक सिक्योरिटी कोड आएगा, तो इस टाइप का आपका सिक्योरिटी कोड आ सकता है। सिंपल सा आपको यहाँ से इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है और यहाँ पे आपको कंफर्म कर देना है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भी जो भी मेरी अर्निंग यहाँ पे शो हो रही है वो अर्निंग आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। जो भी मेरा आता जाएगा अमाउंट वो मुझे इन दोनों में यहाँ पे शो होता जाएगा। तो बात आपको समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आ गई है तो फिर लाइक कर दीजिए, और अगर इससे रिलेटेड कोई डाउट है, कोई भी आपको इशू आ रहा है तो कमेंट जरूर कीजिए, और वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट में जरूर बताइए। और इसी टाइप की और भी कोई साइट्स अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल जरूर सिलेक्ट कीजिए, ताकि मैं जब भी इस टाइप के मनी मेकिंग टिप्स और ट्रिक्स या फ्री रिसोर्सेज आपके लिए बताता हूं तो आपको वो सबसे पहले मिल सकें। थैंक यू दोस्तों।